Buy sell rent properties at Propnation. Hi friends, आज हम चलेंगे devika skypers Rajnagar extension की विज़िट के लिए। यहाँ पर आपको मिलते हैं 1, 2 और 3 BHK apartments जो कि ready to move in है, जिसका फर्स्ट फेज़ ऑलरेडी डिलीवर्ड है और जहाँ पर करीब 300 फैमिलीज़ ऑलरेडी रह रही हैं। ये project बिल्कुल main road पे पड़ता है। आपको कनेक्टिविटी की बहुत अच्छी सुविधाएं यहाँ पर उपलब्ध हैं और आपको रहने में यहाँ पर बहुत मज़ा आएगा क्योंकि सोसाइटी में सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, चाहे वो क्लब है, चाहे वो swimming pool है, पार्क्स हैं, सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। तो हम पहुँच चुके हैं devika skypers पर। ये इसका 3 BHK का टावर है ग्रीन कलर का, और इसके पीछे 2 BHK और 1 BHK के टावर्स हैं। तो आइए चलते हैं devika skypers के लिए। और इसके लेफ़्ट हैंड साइड पर सामने मुश्किल से 100 मीटर दूर पर आपको main road पड़ता है rajnagar extension का। और ये नीचे दुकानें बन रही हैं जो कि बहुत जल्दी दिसंबर 2018 में इनका पोजीशन हो जाएगा स्टार्ट और यहाँ पर शॉप्स खुल जाएंगी। ये काफ़ी बड़ा सा एरिया है जो कि commercial के लिए डेडिकेटेड है पूरा। और इसके बाद में ये green area आप देख रहे हैं, ये इस तरीके से है कुछ पूरा प्लेसमेंट चीज़ों का। इसमें आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी बड़ा ओपन स्पेस है जहाँ पर पार्किंग के लिए भी व्यवस्था है और इसमें से कुछ पोर्शन जो है वो ग्रीन रहने वाला है। अब हम टावर्स एरिया में आ गए हैं। ये देखिए लिफ्ट एरिया, दो लिफ्ट आपको मिलती हैं, एक बड़ी लिफ्ट है, एक छोटी लिफ्ट है। और ये पार्किंग एरिया स्टिल्ट फ्लोर पर। ये जो फ्लैट है ये 792 स्क्वायर फीट में 2 BHK है, जो कि वन ऑफ the smallest है rajnagar extension में। मगर इसके जो रूम साइजेस हैं वो बहुत ही अच्छे हैं, बहुत स्पेसियस हैं। 12 × 10, 12 × 10 के दोनों बेडरूम्स हैं और आपको रहने के लिए बहुत अच्छा स्पेस प्रोवाइड कराते हैं। हालांकि कंपैरेटिवली इसका जो ड्राइंग रूम है वो थोड़ा सा छोटा है, बट अगर आप बजट साइड पर हैं तो मुझे लगता है कि आप उसको माइंड नहीं करेंगे। इसमें आपको दो टॉयलेट्स मिलते हैं, जिसमें से कि एक आपकी स्क्रीन पर था अभी, और ये दोनों रूम की एंट्रेंस है। अभी हम ड्राइंग रूम में खड़े हुए हैं और राइट हैंड साइड पर है किचन। इसमें जो वुडवर्क आप देख रहे हैं वो वुडवर्क होकर नहीं मिलता है, आपको रॉ फ्लैट ही मिलता है। rajnagar extension में जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं उसमें से करीब 90% प्रोजेक्ट्स में हम रॉ ही फ्लैट्स प्रोवाइड कराते हैं। अब कोई फुल्ली फर्निश्ड या सेमी फर्निश्ड का ऑप्शन आज की डेट में नहीं मिलता है, जो कि ठीक भी है कहीं ना कहीं, क्योंकि एक बिल्डर की चॉइस की चीज़ और एक आपकी अपनी चॉइस की चीज़ में डिफरेंस तो होता है, ये आप इस बात से एग्री करेंगे। इतना बड़ा एरिया है किचन का, ये आप देख सकते हैं। सामने वॉशिंग एरिया और इसके बिल्कुल सटी हुई एडजेसेंट है छोटी सी है बालकनी, जो कि आपको यूटिलिटी के लिए एक अच्छा स्पेस प्रोवाइड कराती है। यहाँ पर अपनी वॉशिंग मशीन वगैरह आप प्लेस कर सकते हैं as per your requirement, as per your convenience. और इसमें आप देखिए एक ठीक ठाक एरिया आपको मिल जाता है। आइए अब चलते हैं बेडरूम्स की तरफ। ये फर्स्ट बेडरूम जो कि बिल्कुल सामने है, जैसे ही आप मेन डोर से एंटर करते हैं। इसमें आपको बालकनी नहीं मिलती है साथ में, इसमें आपको विंडो मिलती है और एक अच्छा बड़ा स्पेस है 12x10, जिसमें आप एक बड़ा सा बेड भी अगर लगाते हैं, किंग साइज बेड भी अगर आप लगाएंगे तब भी आपको स्पेस इसमें मूवमेंट के लिए अच्छी खासी बच जाती है। कुछ इस तरह का है ये रूम, अमेजिंग। सामने मेन डोर एंट्री और राइट हैंड साइड पे सेकंड बेडरूम। डोर्स की क्वालिटी आप चेक कर सकते हैं। इस बेडरूम के साथ में आपको एक बालकनी भी है अवेलेबल, जो एक साइजेबल कह सकते हैं आप उसको। अच्छा बड़ा स्पेस आपको मिल रहा है इस बालकनी में, ये छोटी बालकनी नहीं है। देखिए कुछ ऐसी है ये बालकनी। और इस रूम के साथ में आपको ये अटैच्ड टॉयलेट, जिसमें कमोड की प्लेसमेंट बहुत अच्छी है, कॉर्नर प्लेसमेंट हमेशा अच्छी मानी जाती है, जिससे आपको ज़्यादा स्पेस अंदर मिल जाता है इसमें। और इसके साथ में है वार्डरोब का स्पेस, बहुत अच्छा, काफ़ी बड़ा स्पेस है ये। और ये ड्राइंग रूम, इसको डाइनिंग तो नहीं कह सकता हूँ मैं, it's drawing room, but आप इसको स्मार्टली अगर करेंगे मैनेज तो इसमें आप डाइनिंग रूम भी एडजस्ट कर सकते हैं।
कुछ ऐसा कॉमन एरिया है और ये एक रॉ फ्लैट है जो कि रॉ कंडीशन में है, वो रेडी कंडीशन में था, इसका हैंडओवर होना अभी बाकी है। बट मैं आपको दूसरी तरफ का व्यू दिखाने के लिए ये वीडियो इधर से शूट किया है ताकि आपको पता लगे कि बाहर का जो व्यू है project के अंदर से वो क्या है। सेम ड्राइंग रूम के साथ वाला टॉयलेट, किचन, किचन का वॉशिंग एरिया और साथ में ये बालकनी, यूटिलिटी, मास्टर बेडरूम। ये साइज़ वही है जो मैंने आपको रेडी अभी आपने देखा है। और ये इसके मास्टर बेडरूम की विंडो और डोर का स्पेस और साथ में बालकनी का स्पेस है। इसी में आपको वार्डरोब का स्पेस भी अवेलेबल है with attached toilet. Roof height भी सफिशिएंट है। ये project बिल्कुल main road पर पड़ता है। आप देखिए सामने आप देख सकते हैं ये बालकनी, और बालकनी के पीछे बैकड्रॉप में आपको दिख रहा होगा main road जो कनेक्ट करता है दिल्ली टू मेरठ। बिल्कुल main road का project है। यहाँ से आपको इजी कनेक्टिविटी, चाहे वो ऑटो की हो, चाहे वो रोडवेज बसेस की हो, चाहे वो ओला उबर कैब्स की हो, सब आपको अवेलेबल है। और सोसाइटी के अंदर आपको सारी सुविधाएं हैं, swimming pool, ये क्लब का एरिया है इससे सटा हुआ, और ये ऑलरेडी देखिए फैमिलीज़ इसमें अच्छे खासी संख्या में रह रही हैं। ये सेकंड बेडरूम जो कि विदाउट बालकनी है, इसमें सिर्फ विंडो का ऑप्शन आपको मिलता है।
अभी इसका फिनिशिंग होना बाकी है, तो ये जो भी आपको स्पॉट्स दिख रहे हैं ये सब प्रॉपर ओके ओके आपको मिलता है फ्लैट। ड्राइंग एरिया, ये swimming pool का व्यू दूसरे तरफ से। यहाँ पर आपको 1 BHK के फ्लैट्स भी अवेलेबल हैं इस एरिया में। और अब इसके बाद में हम आपको दिखाएंगे जो लेआउट्स हैं वो आप एक बार देख सकते हैं। जो 2 BHK का फ्लैट इसमें कवर किया गया है उसका लेआउट आपकी स्क्रीन पर है। Thank you very much for watching this video. Do subscribe to our channel Propnation India. Thanks very much.